बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि के जीवन का हाल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करेंगे पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 25 जनवरी 2022, माघ कृष्ण सप्तमी पर चंद्रमा तुला राशि और चित्रा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 5, शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ दिशा रहेगी उत्तर, राहुकाल रहेगा शाम को तीन बजकर चौदह मिनट से लेकर शाम चार चौंतीस तक, रवि योग रहेगा सुबह सात बजकर तेरह मिनट से लेकर दस बजकर पचपन मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह नौ छियालीस से लेकर दस पचपन तक। और विशेष क्या है, माघ कालाष्टमी है, भगवान भैरव का बड़ा विशेष दिन है माघ महीने में। और विशेष तौर से जो हमारा विशेष उपाय है वो भी माघ कालाष्टमी से भगवान भैरव से जुड़ा हुआ है। आपको बताएंगे कि बिगड़ी हुई सेहत में कैसे सुधार आएगा, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में फंसा हुआ पैसा वापस मिलेगा, मन में शांति रहेगी, पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी, दफ्तर में ज़रूरी काम की जिम्मेदारी मिलेगी, परिवार में सुख शांति रहेगी। उपाय ये करें कि लाल चंदन से मस्तक पर तिलक करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। मनोकामनाएं पूरी होंगी, जीवन खुशियों से भरेगा, सेहत बेहतर रहेगी, छात्रों को शिक्षकों का पूरा सहयोग मिलेगा, जीवन साथी के साथ खरीदारी करने जाएंगे। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए मसूर रखें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। आत्मविश्वास बढ़ा रहेगा, कारोबार में विस्तार के योग हैं, प्रेमी के साथ मन की बातें साझा करेंगे, दफ्तर में सहकर्मी सहयोग करेंगे, वाद विवाद से दूर रहें। उपाय ये करें कि सिक्के पर लाल चंदन लगाकर पर्स में रखें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, खास व्यक्ति से संपर्क फायदेमंद रहेगा, काम सरलता से पूरे होंगे, छात्रों को कुछ नया सीखने का मौका मिलेगा, धर्म कर्म में मन लगेगा। उपाय ये करें कि कलाई पर मौली बांधें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा स्लेटी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। नए काम में निवेश से बचें, नौकरी बदलने से पहले किसी से सलाह मशवरा ज़रूर लें। छात्रों को प्रगति के मौके मिलेंगे, सेहत में सुधार आएगा, प्रेम जीवन रसिक रहेगा। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर गेहूं चढ़ाएं। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी।
छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। आर्थिक सफलता मिलेगी, घर का माहौल खुशनुमा रहेगा, घर पर खास मेहमानों का आगमन होगा, सेहत में सुधार आएगा। वाहन चलाते समय सावधान रहें, थोड़ा सा शहद जो है वो जल प्रवाह करें। उपाय आपके लिए शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। छवि मजबूत बनेगी, कानूनी मामलों में कुछ परेशानी आएगी, जीवन साथी से उपहार मिलेगा, छात्रों का मन पढ़ाई से हटेगा, किसी पर आंख मूंद कर विश्वास न करें। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को बूंदी दान करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। नई ऊर्जा का संचार होगा, करियर में तरक्की के मौके मिलेंगे, दफ्तर में काम का बोझ रहेगा, अचानक धनलाभ के योग हैं, दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। उपाय ये करें कि गेहूं के दाने जल प्रवाह करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। धन लाभ के योग हैं, दफ्तर में सबको साथ लेकर चलने का प्रयास करेंगे, कारोबारी साझेदारी के मौके मिलेंगे, धार्मिक आयोजन में भाग लेंगे, रिश्ते बेहतर रहेंगे। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को मिठाई दान करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। नए लोगों से जान पहचान बढ़ेगी, पुरानी बातों को लेकर परेशान रहेंगे, जीवन साथी का साथ मिलेगा, काम में चुनौतियां आएंगी, अड़चनों के बावजूद काम सफल होंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में चमेली के तेल का दीपक करें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सरकारी काम से लाभ मिलेगा, ठेकेदार सफल रहेंगे, आमदनी में वृद्धि होगी, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, सेहत में सुधार आएगा, सामाजिक कार्यों में हिस्सा लेंगे। उपाय ये करें कि शाम के समय घर में गूगल से धूप करें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। कारोबार में सफलता मिलेगी, समाज में रुतबा बना रहेगा, कोई इच्छा पूरी होगी, दफ्तर के काम आसानी से पूरे होंगे, दफ्तर में सबका प्यार मिलेगा। उपाय ये करें कि मंगल के बीज मंत्र क्रीम का जाप करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो सेहत में सुधार दिलाएगा आपको, बिगड़ी सेहत में। देखिए विशेष दिन है, माघ की कालाष्टमी है, भगवान भैरव के पूजन का दिन है, पूजन का दिन है। इस दिन क्या करें कि जायफल सिर से आठ बार वार कर भैरव जी पर चढ़ाएं और जो चढ़ा हुआ जायफल है कर्पूर से जला दें। और उस पूरे प्रयोग में एक मंत्र का जाप करें, ध्यान से सुनिएगा, ह्रीम क्रीम हूम ह्रीम काल भैरव देवाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, सेहत में निश्चित सुधार आएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।